जैहिन दोस्तों स्वागा थे आपका हमारी यूटूब चैनल में आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए हाँ पर हिंदी साहिती के बहुत ही मात्वण कॉस्चन आंसर तो वीडियो को पूरा अवस्य देखें अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को स अग्मान दीन ने मिस्रबंदू पदमसेह या जारी परसाथ दो बेदी तो हिंदी साहित में तुलांत्मक आलोचिना का जो सुभारा में क्या है पया है पदमसेह सर्मा ने तो पदमसेह सर्मा विकल्प नमबर भी आपका हैं पर सही आंसर है कॉस्चन नमबर एक सो थीन आपके यहां पर दिये गए हैं महत्तपूर्ण कॉस्चन पूचा गया है और आपका यहां पर जो सही आंसर होगा वै क्या होगा तो ब्यक्तिक चिंतन आपके यहां पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर डी राइट आंसर है आपका यह कॉस्चन आपके किसी ना किसी एक्जाम में जरूर पूचे गए हैं PGT, TGT, GIC में महत्पुन यह आपकी question है यहाँ पर question number आपका यहाँ पर जो अंगला दिया गया है question number 104 भै क्या दिया गया है यहाँ पर देख लेते हैं यह है आपका question number 104 इलियट का मूर्त विधान भारतिय काप विशास्त्र के किस तत्तों से तुल निये हैं साधार्नी करण से विभाबन वियापार या रीती या प्रितिवा तो question number 104 का आपके लिए आंसर बताना है यह 104 का आपका है आपका यहाँ पर जो सही आंसर है भै क्या होगा तो विकल्प number C विभाबन वियापार आपके यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प number C आपके यहाँ पर राइट आंसर है साधार्नी करण की सही वियाख्या यहाँ पर है साधार्नी करण की सही वियाख्या क्या होगी यहाँ पर यह बताना है आपके लिए यह आपके यहाँ चार विकल्ब देगा हैं साधानी करण की सही विकल्ब बताना है तो आपका डी राइट आंसर है यहाँ पर कि साधानी करण बहब्यापार है जिसके द्वारा कापिस रष्टी में कभी निर्मित पात्रे व्यक्ति विसिस ना बनकर सामान न बन जाती हैं तो यह जो है आपका ह यहाँ पर सही आंसर है विकल्ब नंबर डी आपका यहाँ पर सही आंसर है बिल्कुल सही question नंबर आपका 106 यहाँ पर पूँचा क्या है उन्नत मना सब्द का सही अर्थ क्या होगा अच्छे भाबों एवं बिचारों से योक्ति या सामन भाबों एवं बिचारों से योक्त आपका ये जो है उननत मना का अर्थ होगा तो इस परकार डी आपका यहां पर सही आंसर है अंगला कॉस्चन क्या पूच्छा क्या है देखिए अंगला कॉस्चन है आपका यहां पर यह दिपी मैं खुद उर्दू का बड़ा पक्षपाती हूं लेकिर मेरे विचार में हिंद आपका यहां पर सही आंसर है अंगला कॉस्चन क्या पूच्छा क्या है तो देख लेते हैं देखिए कॉस्चन नमबर आठ आपसी यहां पर पूच्छा क्या है कि हिंदी का ऐसा कौन निबंदकार है जिसके ध्यान में लेकते समाए बाण और दंडी रहा करती थी राम दंडी जो है इनके ध्यान में रहते थे तो आपका यहां पर सही आंसर है क्या होगा Right answer question number 108 का सी गोविंद नारान में सर यानि की विखल्प नंबर सी आपका है अंगला कॉस्चन क्या पूच्छा क्या है तो अंगला कॉस्चन यहां पर देख लेते हैं देखिए ए रहा आप से यहां पर पूछा है कि कवीता मनुष्य को स्वार्थ संबंदों के संकुचित घिरे से उपर उठाती है यह कथन किसका है आचार रामचन शुकले स्याम सुन्दर दास आचार हजारविपर सदुविदी डाक्टर नगेंडर जो कवीता है यह मनुष्य को स्वार्थ बंदों के संकोचित घीरों से उपर उठाती है यह जो कथन है वह किसका है तो आपका सही आंसर है आचार रामचन सुकल आपके हैं पर सही आंसर है बिल्कुल सही आचार रामचन सुकल आपका राइट आंसर है कॉस्चन नमबर आपका 110 कवीता अपने मूल रूप में जीवन की आलोचना है यह किसने कहा है यह किसने कहा है यह आपके लिए यहां पर बताना है तो आपका सही आंसर क्या होगा यह आप बताई आपर महत्तुपूर्ण कॉस्चन आपसे यहां पर पूंचा गया है तो मूल अन्हां जीवन क्या लोचना है, यह जो कहा है, किस ने कहा है तो आपका सहे आंसर में थिू अर्नॉल्ड आपका हहां पर सहे आंसर है, question 111 पूंचा है, गवीता हमारे परीपूर्ण चणडों की बानी है, यह किस ने कहा है, यह आपकी महत्तुपूर्ण question है तो बताईए क्या होगा इसका सही answer महत्तुपूर्ण question पूचा क्या है नए कवीता कवीता हमारे परिपूर्ण चणों की बाणी है यह जो किसने कहा निराला प्रसाद महादेवी बर्मा या पंत तो पंत आपके हैं पर सही answer होगा पंत जिन्हों ने बताया है उनका यहां पर सही answer है बिल्कुल सही right answer बताया आप लोग ने अंगला question क्यों बढ़ते हैं अंगला question क्या पूंचा गया है तो देख लेते हैं यहां पर आपका जो अंगला Question No.112 आपसे यहां पर क्या पूंचा गया है 1111 question आपसे पूंचा गया है कि सर्वुत्थम सब्द अपनी सर्वुत्थम क्रम में कवीता होती है किसने कहा है तो question number 112 का आपका जो सही answer है कि ये जो कहा है भै किस ने कहा है तो आपका सही answer है college college ने कहा है विकल्प number C आपके हाँ पर सही answer है question number 113 पूंचा है हमारे सबसे मदरगान B हैं जिसमें विबाद पूर्ण भाव व्यक्ते किये जाते हैं आपके ह Tina पर बताना है ये तो चार विकल्प आपके हाँ पर दिए गए गए question number 113 और 113 का right answer है आपका जैली जिन्होंने बताया है उनका हाँ सही answer है पिल्कुल सही question number 114 क्या पूँचा है आलोचिना को कला की सजगता है आ लोचना को कहा है कला की सजग्यता तो किसने कहा है ये आपके लिए बताना है तो आपके यहां पर जो सही answer है काॉस्चिर नमबर 114 का बहलें आपके यहां पर right answer 114 का विकल्प number 1 है आपके राइट answer है Middle程 मरी आपके यहां पर सही answer विकल्प number 1 अंगला question है चिंता 1 है बाक्यांस में विक्तिस्तान की पूर्थी है तू सही सब्द चुनना है चिंता 1 खालिस्तान है यहाँ पर आपका जो इस बाक्य में आपके लिए बताना है क्या होगा तो आपका right answer है चिंता 1 है रोग ब्यादी कष्ट या आधी तो आपको यहां पर सही answer होगा आधी आपको right answer है विकल्प नंबर D आपको सही answer होगा मांसिक पीना की संः आधी है यह आपके लिए आद रखना है सारेग पीना को व्यादी गाइती है और चिन्ता एक मांसिक पीना है कष्ट परहसारी रेक होता है अंगले question यहां पर क्या प सुकल ने किस कभी के बारे में एक किस ने किया है सुकल जी ने कि educación कभी के बारे किस ने और पूंचा से यात्रा सीर्षक्स किसी ने किया है तो यह जो किया है यह वराज्च की यात्रा सीर्षक्स किया है सत्य देवपरी ब्राजक ने मौलवी महिस परसाद भगवान दिन दुबे या चंडी परसाद सेहने तो यह जो किया है यह किसी ने क्या है चंडी परसाद आपके हैं पर राइ आंसर बिल्कुल सही विकल्प नंबर C राइट आंसर है अंगले कॉस्चन हिंदी में स्वचंदता बाद का कभी कौन कहा जाता है हरी ओद सिरीधर पाठक रामनेश्थर पाठी अराधा कृष्णे दास कॉस्चन नंबर 118 का राइट आंसर बताना है स्वचंदता बादी कभी कहा जाता हिंदी में तो आपका सही आंसर B & C यानि कि रामनेश्थ तरपाठी श्रीधर पाठक आपके हैं पर सही आंसर होगा बिल्कुल सही तो यह आपके लिए याद रखना है अंगला कॉस्चन क्या पूछा क्या है तो अंगला कॉस्चन आपका यह रहा यहाँ पर आप तो भारतेंदु ने या महाविय पर साथ दुबेदी आचाराम चंसुकल या सुमित्रनंदन पंत तो question number आपका यहां पर है 119 और 119 का आपका जो सही answer है तो आपका आचाराम चंसुकल विकल्प नंबर आपका C यहां पर right answer है विकल्प नंबर C जन्हों ने बताया है उनका सह स्वचंदता बाद की विशिष्टा नहीं है देखिए नहीं पूंचा है आपसे यहां पर पिरकृति परवेक्षण कथा गीत प्रयोग प्रयम चित्रन विरजवासा में रचना तो question number 120 का सही answer बताना है स्वचंदता बाद की विशिष्टा नहीं है तो 120 का आपका right answer है नही स्वचंदता बाद की विशिष्टा नहीं है तो बताईए यह पर Trump 211 में राइट आंसर बताना है तो बहे कौन सा कतन है जो स्वाचंदताबाद की विशेषता नहीं है तो question number 121 का आपका जो सही answer है बहे आपका यहाँ पर right answer 121 का विकल्प number B यानि कि कल्पना व्यापार का महत्त तो यह जो है आपका सही answer होगा विकल्प number B right answer है question आपका यहाँ पर जो पूचा क्या है question number आपका यहाँ पर क्या है 122 क्या पूचा क्या है कि यहाँ पर देख लेते हैं नमलिकत में असे कौन नवगीत की प्रिशद उननायक कभी है नवगीत की नवगीत की बताना है तो नवगीत की उननायक की कभी यहाँ पर कौन है तो question number 112 का सही answer बताना है 112 का आपका जो right answer है बीरंद मिसर भवानी पर साद में सर्दोस्यांत कुमार या सर्विस और जयाल सक्सियाना तो आपका सही answer है बीरंद मिसर यानी की विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर right answer है बीरंद मिसर है अंगला question क्या पूँछा क्या है तो अंगला question आप से यहाँ पर पूँछा क्या है question number 123 क्या पूँचा क्या है हिंदी के काव विभासा परक समीख चक का नाम क्या है विजय देव नारान साही डाक्टर रगुबयंद से नेमी चंदर जेन या रामसरूप चतुरवेदी कॉस्चन नमबर 123 का सही आंसर बताना है तो 123 का आपका जो सही आंसर है वहे आपका यहां पर राइट आंसर विकल नमबर आपका डी राइट आंसर रामसरूप चतुरवेदी आपका यहां पर सही आंसर होगा रामसरूप चतुरवेदी जी को हिंदी के काव विभासा परक समी चक का नाम है यह आपके लिए रखना है question number आपका यहाँ पर अंगला जो पूंचा है नानक दर्सन का सार तत्त है क्या है यह आपके लिए बताना है असाधिवार या सोहिला या रहीरास या जपू जी तो question number 124 का सही आंसर बताना है नानक दर्सन का सार तत्त है तो आपका यह पर 124 का विकल्प नमबर d जपूजी आपका यहाँ पर सही आंसर है। जपूजी जिन्हों ने बताया है उनका सही आंसर होगा यहाँ पर. कॉस्यन नमबर 125 की ओर बढ़ते हैं, 125 वा कॉस्यन आप सी यहाँ पर क्या पूछा है ? तो 125 पर question है तुलसी दासकिस दार्षनिक मत के भक्त जाए तो आपका सही answer है क्या है अध्वत्यबाद आपका विकल्प नंबर एक यहाँ पर सही answer है विकल्प नंबर एक जिनों ने बताया है उनका यहाँ पर सही answer है अगला question क्या पूँचा है अदवत बाद की अनुसार बताईए यहाँ पर क्या होगा right answer जीव और ब्रह्मा एक हैं संसार सत्य है जीव और ब्रह्मा अलग अलग हैं ब्रह्म में विसेशन युप्त है तो अदवत बेद की अदवत बाद की अनुसार बताना है question number 126 में तो आप आपका यहाँ पर right answer क्या होगा यह आपका PGT में 2015 question पूँचा था और जीव और ब्रह्मा एक है इसके अनुसार अदवत बाद की अनुसार अंगला question क्या पूँचा गया है तो अंगला question आप से यहाँ पर question number 127 पूँचा है कि सूची A1 का मिलान सूची 2 से यहाँ पर करना है तो यहाँ पर देख लेते हैं यह आपका सूची 1 है सूची 2 है तो इसको मिलान करना है तो यहाँ पर आपकी कूट भी दिये गाए हैं तो यहाँ पर आप जो है direct answer देख लेती है पन यहाँ पर तो सुद्धा दौत बाद तो बल्लबचारी अदौत बाद संक्राचारे विस बढ़ते संप्रदा है निमबारिकाचार रामानुजाचारे या विष्णू स्वामी या मदवाचारे तो अब भी पड़ा आपने हैं यहाँ पर क्या पड़ा है यहाँ पर देखिए यह दोत्त बाद है यह मदवाचार है तो आपका यहाँ पर मदवाचार विकल्प नमब पाद दर्सन के प्रवर्ट तक कौन है तो 139 का आपका विकल्प नंबर C बल्लबाचारे आपका यहाँ पर सही आंसर है मत्पूंड कॉस्चन पूचा गया है बल्लबाचारे आपका यहाँ पर सही आंसर है कौस्चन नंबर 139 क्या पूचा गया है सूची एक को यहाँ पर भी सूची दो से जो है सुमिलत करना है तो यहाँ पर आंगे कि जो विकल्प यहाँ पर देख लेते हैं क्या है आपका यहाँ पर एक कूट भी देख लेते हैं तो आप यहाँ पर डारेक्ट सूची देख लेत हो जाएंगे तो इस पिरकार ये जो है सुची सम्मिलित हो गई रामानुज ने स्री संपरदाय में किसकी उपासना होती है रामानुज के जो स्री संपरदाय है इसमें किसकी उपासना होती थी संकर, विश्णू, ब्रह्मा या लक्ष्मी तो question number 131 का सही answer बताना है इसमें जो उपासना होती थी, भै होती थी किसकी विश्णू जी की विश्णू आपका यहाँ पर सही answer है विश्णू जिनों ने बताया है उनका यहाँ पर सही answer है विकल्प नमबर C question number 132 यहाँ पर पूंचा गया है आपसे क्या पूंचा है कवीता के लिए बड़ी बोली के पक्ष में आंदोलन की शुरुवात की प्रेमगन ने भारतेंदु ने जगन्ना दासरतना करने अयुद्या प्रिसाद खत्री ने question number 132 का सही answer बताना है 132 का आपका right answer क्या होगा कवीता के लिए बड़ी बोली के पक्ष में आंदोलन की शुरुवात की थी तो एह की थी किसने अयुद्या प्रिसाद खत्री जी आपका यहाँ पर right answer है यह आपका मतपुन question है विकल्प number D right answer है question आपका यहाँ पर जो अंगला पूँचा गया है question number 133 है भारत में सबसे पहला पंचमी रंगमंच की स्तापना खालिस्तान में हुई थी question number 133 का सही answer आपका यहाँ पर क्या होगा 2015 में यह question पूँचा गया है और बंगल आपका यहाँ पर सही answer है भारत में सबसे पहला जो पश्चमी रंग मंच है इसकी स्तापना हुई थी यह हुई थी कहां पर बंगाल में तो विकल्प नमबर C आपके हैं पर सही आंसर है अंगले कॉस्चन है नाटक का अभीना रंग मंच के जिस अंगले इस्तान पर होता है उसका नाम क्या है यह आपक रंग पीट है क्या है रंग पीट आनके विकल्प नमबर E एक जो आपके हैं पर दिया गया है यह आपके हैं पर सही आंसर है देखे रंग मंच में दो भाग होते हैं पिछले भाग को रंग सीर से जबकि सबसे आंगे वाले भाग को रंग पीट कहा जाता है इन दौनों की परदे का पीछे का इस्तान क्या कहलाता है तो यह आपका महत्वपूर्ण कॉस्चन है अब भी यहाँ पर पड़ा है क्या कहलाता है तो जल्ली से बता दीजे बिल्कुल सही राइट आंसर बता है नेपत्त कहलाता है क्या कहलाता है नेपत्त कहलाता है तो यह आपके लिए यह उप्रदे के पीछे बाला इस्थान होता है तो इसको जो है क्या कहते हैं इस परकार अपनी हाँ पर भ। ही महत्तिपून कॉश्चन कम प्लेट हुए क्या भूलें तो आज की वीडियो में वस इतना ही सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद सभी के लिए जैहिन